And here we go. This is CL Sharma Mentor for 12th accounts. कैसे राजा? All well and set. क्या मेरी आवाज सबको आ रही है? Please give a thumbs up with yes or no. I believe आवाज क्लियरली आ रही होगी। So yes, start करते हैं टुवर्ड्स रिटायरमेंट का मास्टर क्वेश्चन। अब अगर मैं मास्टर क्वेश्चन की बात करूं, आपने एडमिशन में ऑलरेडी देख लिया होगा कि हाउ एक मास्टर क्वेश्चन हेल्प कर सकता है आपको पूरा रिवीजन करने में। वैसे ही एक और क्वेश्चन आपके सामने जो आपको हेल्प कर सकता है रिटायरमेंट का पूरा रिवाइज करने में। अब एक बात बताऊं, जो भी एडजस्टमेंट होता है ना, एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, एडजस्टमेंट के ट्रीटमेंट लगभग सेम होते हैं। सो एडमिशन में कुछ एडजस्टमेंट्स थे। A, B, C are partners sharing profit and losses in the ratio of 1 by 2, 1 by 3, 1 by 6. सबसे पहले जो भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होता है उसका डिनोमिनेटर सेम होता है। क्या यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है क्या? नहीं, तो हमें डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा। Balance sheet as on 31st March 2020 is as follows. Capital है, जनरल रिजर्व को हम क्या करते हैं, ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में बांटते हैं। Workman compensation reserve oblique fund old partners old ratio. हाँ ना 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 सर, हमें चेक करना पड़ेगा क्या कुछ क्लेम वगैरह है क्या, उसके अकॉर्डिंग इसका एडजस्टमेंट होगा। आईएफआर का वही हमें देखना पड़ेगा क्या इन्वेस्टमेंट का वैल्यू कम हो रहा है क्या। अच्छा, इन्वेस्टमेंट का वैल्यू कम होगा तो क्या करेंगे, ज्यादा होगा तो क्या करेंगे। हर चीज एडमिशन के लेक्चर के अंदर कवर है, तो मेक श्योर आप एक बार एडमिशन का लेक्चर देख लेना, ठीक है मुन्ना। तो अब investment fluctuation reserve, employee provident fund, sundry creditors, bill payable, land and building, plant, stock, furniture, sundry debtors के साथ प्रोविजन है, investment, patent, goodwill, advertisement, suspense. Sir goodwill balance sheet में है तो ये कौन सी गुडविल है? परचेज गुडविल। और परचेज गुडविल का क्या ट्रीटमेंट होता है? Old partners old ratio. Advertisement suspense, sir इसको भी क्या करेंगे हम? राइट ऑफ करेंगे। कैसे? Old partners old ratio. Cash at bank. C retired on 1st April 2020 on the following terms. A and B decide करते हैं कि वो फ्यूचर में प्रॉफिट और लॉस शेयर करेंगे इन थ्री is to one. इस क्वेश्चन में न्यू पीएसआर दे दिया गया है और ये न्यू पीएसआर को यूज करके मुझे क्या निकालना है? सैक्रिफाइस और गेन। अगर ये न्यू पीएसआर गिवन नहीं रहता था तो मेरा ओल्ड शेयर जो है that is three by six, three is to two is to one.
मेरा जो ओल्ड शेयर है that is three is to two, वही मेरा क्या अज्यूम किया जाता था? सैक्रिफाइसिंग रेशियो, अगर न्यू पीएसआर नहीं दिया रहता तो। बट यहां पे न्यू पीएसआर दिया हुआ है तो बस न्यू पीएसआर को यूज करके मुझे कैलकुलेट करना है। रुक जाओ, ये कैलकुलेशन क्यों किया आते हैं। अब देखो बेटा, क्या डिनोमिनेटर सेम है क्या? नहीं, तो पहले हम डिनोमिनेटर सेम करेंगे। हमारा ओल्ड शेयर है ए का one by two, one by three, one by six, denominator same है नहीं। हाईएस्ट वाला क्या है? सिक्स, तो टू को अगर थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्स आएगा, तो ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई। थ्री को टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्स आ जाएगा, तो ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई, तो ये हो गया three by six, two by six, one by six, denominator same. हाँ जी, तो मेरा ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो गया? Three is to two is to one. New PSR दिया है थ्री इज टू वन, तो अब बट ऑब्वियस है सी रिटायर हो रहा है तो सी तो सैक्रिफाइस करेगा। अब सी सैक्रिफाइस कर रहा है तो कोई ना कोई पार्टनर तो गेन करेगा। ए का गेन निकालते हैं। गेन कैसे निकालते हैं sir? Sacrifice old minus new होता है, gain is new minus old. तो न्यू कितना है? थ्री बाय फोर, ओल्ड कितना है? न्यू कितना है? थ्री बाय फोर, ओल्ड है थ्री बाय सिक्स। क्या डिनोमिनेटर सेम है क्या? नहीं, तो थ्री को सिक्स क्रॉस मल्टीप्लाई, आपस में multiply, three into six, three into four, the whole divide by twenty four. So six three जा एटीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ये हो गया सिक्स बाय ट्वेंटी फोर। मतलब ए ने गेन किया है सिक्स बाय ट्वेंटी फोर। अब बी का गेन निकालते हैं। बी का न्यू है वन बाय फोर, ओल्ड है टू बाय सिक्स, तो क्रॉस मल्टीप्लाई आपस में multiply, one into six minus two into four, the whole divide by twenty four, तो ये हो गया छह माइनस आठ, that is negative two divided by twenty four, negative two divided by twenty four. तो अब जैसे सैक्रिफाइस में अगर नेगेटिव आया तो हम गेन बोलते थे, गेन में अगर नेगेटिव आया तो हम सैक्रिफाइस बोलेंगे। तो सर किस किस ने सैक्रिफाइस किया है? सी ने सैक्रिफाइस किया है, बी ने सैक्रिफाइस किया है। बी ने कितना सैक्रिफाइस किया है? टू बाय ट्वेंटी फोर। सी ने कितना सैक्रिफाइस किया है? वन बाय सिक्स। सबसे पहले इसको छोटा कर देते हैं, टू बाय ट्वेंटी फोर मतलब वन बाय ट्वेल्व, टू वन जा टू ट्वेल्व जा, तो वन बाय ट्वेल्व, ये वन बाय सिक्स है तो डिनोमिनेटर सेम कर देंगे, सिक्स को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो one by twelve, two by twelve, that is one is to two. क्या आ गया मेरा सैक्रिफाइसिंग रेशियो। अब सर गुडविल का ट्रीटमेंट करते हैं। Goodwill of the firm is rupees three lakhs. तो गुडविल का ट्रीटमेंट क्या है? Gaining partner capital account debit to sacrificing partner. Gain किसने किया है? ए ने, तो ए का कैपिटल अकाउंट डेबिट। सैक्रिफाइस किसने किया है? बी और सी ने।
ए ने कितना गेन किया है? Six by twenty four share, तो 3 lakh into six divide by twenty four, तो 75,000 डेबिट। अब बी और सी में ये 75,000 किस रेशियो में बढ़ जाएगा? सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। एडमिशन में गेनिंग रेशियो में बढ़ता था, यहाँ पे सैक्रिफाइसिंग रेशियो में बढ़ जाएगा, तो सैक्रिफाइसिंग रेशियो में बांट दिया। अब कुछ बच्चे सैक्रिफाइसिंग रेशियो नहीं निकालते हैं, वो डायरेक्टली जितना शेयर, जितना शेयर सैक्रिफाइस किया उसी को यूज करते हैं। तो सी ने कितना शेयर सैक्रिफाइस किया? वन बाय सिक्स, तो goodwill of the firm into one by six. B ने कितना सैक्रिफाइस किया? टू बाय ट्वेंटी फोर, तो goodwill of the firm into sacrificing share. तो या तो रेशियो में बांट दो या तो गुडविल ऑफ द फर्म को शेयर से मल्टीप्लाई कर दो जो सैक्रिफाइस हो रहा है। One and the same answer, done. अब सर ये तो हो गया, अब थोड़ी बहुत रीवैल्यूएशन की बातें शुरू हो रही है। Value of patents is to be reduced by 20%। तो पेटेंट की वैल्यू को कितने से कम करना है? 20% से कम करना है। तो पेटेंट का वैल्यू कितना है? 1 लाख। 1 लाख की चीज को 20% से कम करना है, तो 1 लाख का 20% कितना होता है? 1 लाख का 20% होता है 20,000। तो 2 पेटेंट्स नुकसान रीवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड। तो अब मेरे पेटेंट का न्यू वैल्यू क्या हो गया? मेरे पेटेंट का न्यू वैल्यू क्या हो गया? 1 लाख में से 20,000 माइनस कर दो, तो मेरे पेटेंट का न्यू वैल्यू क्या है? 80,000। चलिए आगे बढ़ते हैं। And that of machinery to 90%। अब सुनो, बाय मतलब कितने से कम करना है या कितने से बढ़ाना है। वापस से वही बात है, बाय का मतलब कितने से कम करना है या कितने परसेंटेज से बढ़ाना है, कितने अमाउंट से कम करना है, कितने अमाउंट से बढ़ाना है। बट यहां क्या लिखा हुआ है? मशीनरी का वैल्यू रिड्यूस करना है 290%। तो 290%, तो ये हो गया न्यू वैल्यू। तो मशीन का न्यू वैल्यू क्या है? 90% of the value given in balance sheet. तो मशीनरी है 2,55,000, 2,55,000 का 90% कितना होता है?
दो लाख पचपन हजार का नाइन्टी परसेंट कितना होता है? Let's check. दो लाख पचपन हजार का ninety percent, two lakh twenty nine thousand five hundred, two lakh twenty nine thousand five hundred. तो ये है न्यू वैल्यू। तो सर आपका प्लांट एंड मशीनरी का न्यू वैल्यू कितना हो गया? Two lakh twenty nine thousand five hundred. Okay sir, पुरानी बैलेंस शीट में दो लाख पचपन हजार दिख रहा था, वैल्यू हो चुका है two lakh twenty nine thousand five hundred. इसका मतलब वैल्यू कम हो चुका है, नुकसान, रीवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड। वहाँ सिर्फ मशीनरी लिखा है, बट यहाँ पे बैलेंस शीट में प्लांट एंड मशीनरी लिखा है, तो मुझे भी क्या लिखना पड़ेगा? प्लांट एंड मशीनरी तो पच्चीस हजार पांच सौ। Done. Debtor of rupees five thousand be written off as it is no longer receivable. तो ये मेरे लिए एडिशनल बैड डेट्स हो गए। यस, ये मेरे लिए क्या हो गए हैं? एडिशनल बैड डेट्स हो गए हैं। तो लेट्स स्टार्ट। अभी हमने एडमिशन के लेक्चर में देखा था कि हमारा एक फॉर्मूला है, bad debts plus additional bad debts, और एडिशनल बैड डेट्स फॉर्मूले में प्लस होते हैं और डेटर में से माइनस होते हैं। फिर लेस ओल्ड प्रोविजन जो कि बैलेंस शीट में रहता है और ऐड न्यू प्रोविजन। अच्छा, अगर आपको प्रोविजन के बारे में सीखना है तो ऑलरेडी उसका एडमिशन के अंदर कवर्ड है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। Bad debt zero, additional bad debts पांच हजार है, तो यहाँ पे प्लस डेटर में से माइनस। अच्छा, मेरा डेटर है कितने का? डेटर है चार लाख रुपए का। डन। ओल्ड प्रोविजन कितना है? ओल्ड प्रोविजन कितना है? ओल्ड प्रोविजन है बीस हजार। ओल्ड प्रोविजन है बीस हजार। अब राजा मेरे क्वेश्चन ने मुझे क्या बोला है? क्वेश्चन ने मुझे ये बोला है Provision for doubtful debts is to be maintained at existing rate. What is the existing rate? Sir बीस हजार रुपए का प्रोविजन चेक करो, बीस हजार रुपए का प्रोविजन चार लाख के डेटर पे बना हुआ है, तो बीस हजार डिवाइड बाय चार lakh into hundred equal to five percent. तो मेरा अभी का प्रोविजन क्या है? पांच परसेंट। क्वेश्चन बोल रहा है कि वो प्रोविजन का रेट सेम रहेगा। So less new provision, new provision debtor में से माइनस, तो three lakh ninety five thousand का फाइव परसेंट उन्नीस हजार सात सौ पचास, और यहां पे क्या आ जाएगा? उन्नीस हजार सात सौ पचास। तो अब फाइनल करते हैं, पांच हजार माइनस बीस हजार प्लस उन्नीस हजार सात सौ पचास, तो चार हजार सात सौ पचास। डन डन ओके। तो ये आपका कितना हो गया? Three lakh ninety five thousand, three lakh seventy five thousand two fifty. Done, sorted है यहां तक सबको। अब सर हम यहां पे लिख देंगे रीवैल्यूएशन में to bad debts and provision for bad and doubtful debts. चार हजार सात सौ पचास नेट फिगर आया है हमारा, और बैलेंस शीट में आपका डेटर लेस प्रोविजन, डेटर कितना बचा? Three lakh ninety five thousand, provision कितना है? उन्नीस हजार सात सौ पचास। Three lakh ninety five thousand minus उन्नीस हजार सात सौ पचास, three lakh seventy five thousand two fifty, three lakh seventy five thousand two fifty. चलो लेट्स मूव फर्दर, आगे बढ़ते हैं। Liability for workman compensation to the extent of sixty thousand is to be created. तो वर्कमैन क्लेम का फिगर आपको दे दिया गया है, हाँ जी सर। तो चलो अब यहाँ पे ना बहुत सारी चीजें दी हुई है। जनरल रिजर्व बीस हजार, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व एक बीस, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व साठ हजार।
जनरल रिजर्व बीस हजार रुपए दिया हुआ है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व एक लाख बीस हजार दिया हुआ है और वर्कमैन क्लेम साठ हजार रुपए दिया हुआ है। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व साठ हजार रुपए दिया हुआ है। इन्वेस्टमेंट डेढ़ लाख रुपए के दिए हुए हैं और इन इन्वेस्टमेंट का मार्केट वैल्यू कितना है? One lakh seventy six thousand. सब गिवन है बैलेंस शीट में, चेक कर सकते हो। डेढ़ लाख खरीदी रेट है, आज का मार्केट वैल्यू कितना है? One lakh seventy six thousand. तो चलिए सर, सबसे पहले जनरल रिजर्व को राइट ऑफ करते हैं ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। तो सर जनरल रिजर्व में क्रेडिट रहता है, क्रेडिट को राइट ऑफ करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? डेबिट। तो general reserve account debit to old partners old ratio, तो टू ए का कैपिटल अकाउंट, टू बी का capital account and to C का कैपिटल अकाउंट। तो ये हो गया आपका बीस हजार। बीस हजार किस रेशियो में बटेगा? Three is to two is to one. So बीस हजार into three divide by six, ये हो गया आपका दस हजार। बीस हजार into two divide by six, six thousand six six seven और three thousand three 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 round off करके। अब आते हैं यहां पे workman compensation reserve account debit कितना? एक लाख बीस हजार टू वर्कमैन क्लेम अकाउंट। जब भी क्रेडिट साइड कम रहेगा तो ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो, तो आपका डेबिट साइड है एक लाख बीस हजार, ये है साठ हजार, डिफरेंस कितना है साठ हजार, तो वो क्या होगा? ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो। तो to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. साठ हजार किस रेशियो में बटेगा? Three is to two is to one, तो साठ हजार into three divide by six, तीस हजार, बीस हजार, दस हजार, तीस हजार, बीस हजार, दस हजार। चलिए यहां पे आते हैं, investment fluctuation reserve account debit, IFR account debit. मुझे बात बताओ, इन्वेस्टमेंट का वैल्यू बढ़ रहा है कि घट रहा है? सर इन्वेस्टमेंट का वैल्यू बढ़ रहा है। जब भी इन्वेस्टमेंट का वैल्यू बढ़ता है तो दो एंट्री हो जाती है। इन्वेस्टमेंट एक एसेट है, एसेट मतलब डेबिट, डेबिट को बढ़ाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? डेबिट। तो आईएफआर आपका डेबिट हो रहा है साठ हजार से, इन्वेस्टमेंट आपकी छब्बीस हजार से बढ़ रही है। अब जब भी आईएफआर या डब्ल्यूसीआर में क्रेडिट साइड कम रहेगा तो ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में डाल दो, तो to A's capital account, to B's capital account and to C's capital account. ये हो गया आपका तीस हजार, ये हो गया आपका बीस हजार और ये आपका हो गया दस हजार। इन्वेस्टमेंट एक एसेट है, उसको मैं डायरेक्टली कहां डाल दूंगा? रीवैल्यूएशन अकाउंट में। तो इन्वेस्टमेंट का वैल्यू जब बढ़ता है और आईएफआर भी है तो IFR old partners old ratio में और इन्वेस्टमेंट को रीवैल्यूएशन अकाउंट में डाल देते हैं। ठीक है सर, अब यहां पे ना कुछ बातें हमें ध्यान पे देनी है। बैलेंस शीट में वर्कमैन क्लेम आएगा, वर्कमैन क्लेम कितना आएगा? साठ हजार। ओके, अब सर ए का debit, A credit, B credit, C credit, तो दस हजार बाय जनरल रिजर्व अकाउंट दस हजार, six thousand six six seven और three thousand three three three. फिर by general reserve, by WCR account and by investment fluctuation reserve account. तो डब्ल्यूसीआर कितना है? डब्ल्यूसीआर के वजह से A credit, B credit, C credit तीस बीस दस, आईएफआर में भी तीस बीस दस, तीस हजार, तीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, दस हजार, दस हजार। ठीक है सर, सॉर्टेड है यहां तक सब। अब सर इन्वेस्टमेंट का वैल्यू बढ़ रहा है तो रीवैल्यूएशन अकाउंट क्रेडिट हो रहा है छब्बीस हजार से, डेबिट में किसका नाम है? इन्वेस्टमेंट।
सर चलो इन्वेस्टमेंट का नया वैल्यू बैलेंस शीट में लिख देते हैं। डेढ़ लाख पहले थी, छब्बीस हजार से बढ़ गई, तो one lakh seventy six thousand balance sheet में लिख देते हैं। चलो मैं बोल रहा हूं रुक जाओ बेटा, क्योंकि आपने क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ा है इसलिए आप सही बोल रहे हो, बट अगर आप क्वेश्चन पढ़ोगे आगे की एक लाइन तो आपका आंसर थोड़ा चेंज होगा। जेड, जेड वो बंदा है जो रिटायर हो रहा है, जेड नहीं सॉरी सी, यहां पे सी आना चाहिए, जेड प्रिंटिंग का है। जो रिटायर हो रहा है वो सी है, तो C took the investment at market value, C investment लेके चला गया, तो इन्वेस्टमेंट एक एसेट है, वो धंधे से चली गई। इन्वेस्टमेंट एक एसेट है, वो धंधे से चली गई। तो कितने की इन्वेस्टमेंट गई सर? बट ऑब्वियस वो मार्केट वैल्यू पे लेके गया, और मार्केट वैल्यू कितनी है? One lakh seventy six thousand. और ये किसको जा रही है? सी को, तो सी का कैपिटल अकाउंट डेबिट, सी का कैपिटल अकाउंट डेबिट one lakh seventy six thousand, और इन्वेस्टमेंट क्रेडिट मतलब इन्वेस्टमेंट चली गई। सी का capital account debit one lakh seventy six thousand to investment. So sorry. चलिए लेट्स मूव फर्दर, आगे बढ़ते हैं। सर अगर सी नहीं लेके जाता था तो बैलेंस शीट में तो वन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड आते थे। बिल्कुल बेटा बैलेंस शीट में वन सेवेंटी सिक्स ही आता था, बट सी लेके चला गया है तो बैलेंस शीट में ना आते हुए सी के कैपिटल अकाउंट में डेबिट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं। Stock be written down by ten thousand. Stock को कम करना है, बाय मतलब कितने से कम करना है? दस हजार से कम करना है। ठीक है, तो स्टॉक अभी कितना दिख रहा है? नब्बे हजार। नब्बे हजार की चीज को दस हजार से कम करना है, तो नुकसान टू स्टॉक दस हजार से कम करना है। तो अब हमारा स्टॉक का नया वैल्यू कितना हो गया? पहले नब्बे हजार था, उसमें दस हजार चला गया, कितना बचा? अस्सी हजार। तो स्टॉक का वैल्यू अस्सी हजार बचा। ठीक है, Land and building to be written up, मतलब वैल्यू बढ़ाना है, कितने से? पंद्रह हजार से। तो लैंड एंड बिल्डिंग दो लाख नब्बे हजार की दिख रही है, इसकी वैल्यू पंद्रह हजार से बढ़ानी है। बाय लैंड एंड बिल्डिंग पंद्रह हजार, बाय लैंड एंड बिल्डिंग पंद्रह हजार। तो सर बैलेंस शीट में अब आपका लैंड एंड बिल्डिंग कितने पे आ जाएगा? दो लाख नब्बे हजार प्लस पंद्रह हजार, तीन लाख पांच हजार, तीन लाख पांच हजार। ओके सर, डन है। चलिए लेट्स मूव फर्दर, आगे बढ़ते हैं। और क्या बोला हुआ है? Plant and machinery reduced to two lakh thirty seven thousand. Plant and machinery, एक सेकेंड, आ, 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 ये लाइन नहीं आएगी यहाँ पे क्योंकि ऊपर दो दो लाइन हो चुकी है, ये लाइन हटानी पड़ेगी। ठीक है सर, क्यों हटाया आपने लाइन? अरे मैं बहुत सारे एडजस्टमेंट मिक्स करके काम कर रहा हूं ना, तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने उसको कम कर दिया, वापस यहाँ पे कम कर दिया, दो दो बार हो गया, इसलिए हटा रहा हूं। Sundry creditors of 1700 to be written back as no longer payable. एक सन्ड्री क्रेडिटर है सत्रह सौ रुपए का, उसको पैसा नहीं देना है, फायदा रिवैल्यूएशन अकाउंट के credit side. Okay, by creditors सत्रह सौ रुपए। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो सर आगे की लाइन अगर आप पढ़ोगे, and an unrecorded creditor of ten thousand will be taken into account. Unrecorded creditor, liability मेरी बढ़ रही है, लाइबिलिटी का बढ़ना मतलब नुकसान, रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड। अब सुनो एग्जाम में कैसा करोगे आप, क्रेडिटर नुकसान that is debit side दस हजार, क्रेडिट साइड सत्रह सौ, तो डेबिट में से क्रेडिट आप नेट ऑफ कर दोगे, क्योंकि डेबिट साइड ज्यादा है तो क्रेडिट वाला फिगर आके क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है। सो दस हजार में से सत्रह सौ, आठ हजार तीन सौ, आठ हजार तीन सौ। ओके, चलो let's move further. Provision of rupees six hundred be made for repairs. तो रिपेयर्स का प्रोविजन बनाना है, कितने का बनाना है, छह सौ रुपए का। सर प्लीज प्लीज क्रेडिटर का नया वैल्यू पहले लिख दो ना, हमको मजा आता है सातों सात करने में। चलो पचास हजार पहले थी, डायरेक्टली लिख देते ना बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, आप बोल रहे हो तो लिख देते हैं। क्रेडिटर्स पचास हजार पहले की थी, फिर और वैल्यू बढ़ गई आठ हजार तीन सौ से, तो fifty eight thousand three hundred हो गया। डन सर, आगे मूव करते हैं। प्रोविजन फॉर रिपेयर्स, यहां प्रोविजन फॉर रिपेयर का मतलब क्या है, एक छह सौ रुपए का अमाउंट है जो आपको फ्यूचर में पे करना पड़ सकता है। नुकसान रिवैल्यूएशन अकाउंट के debit side to provision for repairs, और ये अमाउंट आपको पे करना पड़ सकता है, इसलिए हम इसको बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड लिख दो। वैसे भी प्रोविजन को बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड लिखना चाहिए, लेकिन जो हमारा डेटर है उसका प्रोविजन उसी में से माइनस होता है डिस्क्लोजर पर्पस के अंदर। Land and building, plant and machine में अगर कुछ प्रोविजन है तो वो उसमें से माइनस होता है। Provision for depreciation, provision for bad and doubtful debts, इन दोनों को छोड़ के कोई और प्रोविजन है तो हम उनको लायबिलिटी साइड ही लिखेंगे। और provision for bad and doubtful debts और प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन एसेट में से माइनस हो जाते हैं, बट उसके अलावा कोई प्रोविजन है तो बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड। ओके, आगे बढ़ते हुए, and old computer completely written off. Written off मतलब बैलेंस शीट में उसका वैल्यू जीरो है। Sold for eighteen hundred as scrap. कितने में बिका? अठारह सौ में बिका। ओके, तो बिका तो मेरे लिए फायदा हो गया। जो चीज का वैल्यू जीरो रुपीज है वो अठारह सौ में बिक गई, बाय सेल ऑफ कंप्यूटर, अठारह सौ में बिक गई।
ओके, आगे बढ़ते हैं। अच्छा याद रखना ये बिक गई तो ये अठारह सौ रुपए बैंक में लेना मत भूलना। अनरिकॉर्डेड मशीनरी वैल्यूड एट टेन थाउजेंड, तो मेरी एक अनरिकॉर्डेड मशीनरी है जिसको आपको वैल्यू करना है टेन थाउजेंड में। अनरिकॉर्डेड है मतलब बैलेंस शीट में आई नहीं है। अब बैलेंस शीट में एसेट आपका बढ़ रहा है, कितने से बढ़ रहा है? दस हजार रुपए से। अब देखो पच्चीस हजार पांच सौ डेबिट क्योंकि मशीन का वैल्यू कम हुआ, दस हजार क्रेडिट क्योंकि मशीन का वैल्यू बढ़ गया। तो नेट एक काम करते हैं ना, पच्चीस हजार पांच सौ में से दस हजार को माइनस कर देते हैं, कि दस हजार में क्रेडिट साइड लिखता था, क्रेडिट को डेबिट के तरफ लेके जाऊंगा तो ये हो जाएगा पंद्रह हजार पांच सौ। तो सर जो आपका यहाँ पे चेंज है वो चेंज हो जाएगा ना? हाँ बेटा बिल्कुल चेंज होगा। दो लाख पचपन हजार में से पंद्रह हजार पांच सौ माइनस होंगे, तो ये कितना हो गया? Two thirty nine five hundred होना चाहिए, two thirty nine five hundred. अच्छा ये पंद्रह पांच सौ का लॉजिक सबको समझ गया ना? पच्चीस पांच सौ से कम हुई और दस हजार की एक अनरिकॉर्डेड मशीनरी थी उसकी वजह से प्लस हुई, पच्चीस पांच सौ से कम, दस हजार से प्लस, तो नेट पंद्रह हजार पांच सौ से कम। लेट्स मूव फर्दर, आगे बढ़ते हैं। एग्जाम में बेटा पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ना। Furniture purchased on first January 2020, मेरा ईयर एंड कब होता है? इकतीस मार्च बीस, मतलब ईयर एंड के तीन महीने पहले, for rupees five thousand debited to expense. अरे भाई साहब आपने उसे एक्सपेंस मान लिया, भाई रियलिटी में वो एसेट है ना, तो अभी आप उसको एसेट मानोगे, बिल्कुल रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। जैसे आप उसे एसेट मानोगे तो आपका एसेट का वैल्यू बढ़ रहा है, एसेट का वैल्यू बढ़ना मतलब फायदा, रीवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड बाय फर्नीचर। अच्छा कितने से बढ़ गया एसेट आपका? चार हजार से। अब क्वेश्चन मुझे बता रहा है कि भाई साहब ये फर्नीचर पे ना आपको डेप्रीसिएशन लगाना है टेन परसेंट पर एनम का, तो डेप्रीसिएशन के वजह से एसेट का वैल्यू कम होगा, चार हजार से एसेट का वैल्यू बढ़ेगा लेकिन डेप्रीसिएशन की वजह से एसेट का वैल्यू कम होगा, तो आपका डेप्रीसिएशन कितना है? चार हजार इंटू टेन परसेंट, आपने तीन महीने की यूज किया तो थ्री बाय ट्वेल्व, चार हजार into ten percent into three divide by twelve, सौ रुपए से आपका वैल्यू कम हो जाएगा। तो नेट आपका एसेट कितने से बढ़ा? तीन हजार नौ सौ से। तो आ जाता है यहाँ पे फर्नीचर।
फर्नीचर सत्तर हजार का दिख रहा था, फिर तीन हजार नौ सौ से और बढ़ गया, तो टोटल मिला के seventy three thousand nine hundred, total मिला के seventy three thousand nine hundred. Rectification of error. Okay sir, ये लास्ट वाले पॉइंट को सबसे लास्ट में देखेंगे बिकॉज कैपिटल को प्रपोर्शनेट करना है। क्या कुछ छूटा? लेट्स टेक जनरल रिजर्व हो गया, आईएफआर हो गया, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड हो गया, सर गुडविल बचा हुआ है राइट ऑफ करना, और एडवर्टीजमेंट सस्पेंस राइट ऑफ करना बचा हुआ है। तो गुडविल को ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में राइट ऑफ कर देंगे। गुडविल एसेट साइड है, एसेट मतलब डेबिट होता है, डेबिट को राइट ऑफ करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट करना पड़ेगा। तो इसकी एंट्री क्या होगी? गुडविल को राइट ऑफ कर रहे हैं हम, गुडविल बैलेंस शीट के एसेट साइड गिवन है, एक सेकेंड, गुडविल बैलेंस शीट के एसेट साइड गिवन है एक लाख बीस हजार। अब इसे राइट ऑफ करना पड़ेगा, डेबिट को खत्म करना है तो क्या करना पड़ता है? क्रेडिट। तो टू गुडविल अकाउंट, अब ये किसमें चला जाएगा? ए के कैपिटल अकाउंट में डेबिट, बी का कैपिटल अकाउंट डेबिट, सी का कैपिटल अकाउंट डेबिट। एक लाख बीस हजार किस रेशियो में बढ़ जाएगा? ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो, एक लाख बीस हजार into three divide by six, साठ हजार, एक लाख बीस हजार into two divide by six, चालीस हजार और बीस हजार। तो ए का डेबिट, बी का डेबिट, सी का डेबिट। अब एक एडवर्टीजमेंट सस्पेंस भी दिया हुआ है, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस दिया हुआ है बैलेंस शीट के एसेट साइड साठ हजार रुपए, उसको भी राइट ऑफ करना पड़ेगा ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। यस सर, तो to advertisement suspense account, debit को राइट ऑफ करना है तो क्रेडिट, और ये किसमें बढ़ जाएगा? ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में, तो ए का कैपिटल अकाउंट डेबिट, बी का कैपिटल अकाउंट डेबिट, सी का कैपिटल अकाउंट डेबिट। साठ हजार three is to two is to one में बढ़ जाएगा, तीस हजार, बीस हजार, दस हजार। तो A debit, B debit, C debit. चलो A debit, B debit, C debit, goodwill के वजह से, फिर एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट के वजह से।
साठ हजार, चालीस हजार, बीस हजार, फिर हो जाएगा तीस हजार, बीस हजार, दस हजार। ओके, और क्या है? और कुछ बचा क्या राइट ऑफ करने के लिए? I believe so no, सब हो चुका है। ठीक है सर, अब एक काम करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट को भी क्लोज करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट को भी क्लोज करते हैं। कौन सा साइड ज्यादा है? बीस हजार प्लस पंद्रह पांच सौ प्लस चार हजार सात सौ पचास प्लस दस हजार प्लस आठ हजार तीन सौ प्लस छह सौ, fifty nine thousand one fifty. Debit side ज्यादा है, fifty nine thousand one fifty, तो क्रेडिट साइड भी कितना आ जाएगा? Fifty nine thousand one fifty. Already कितना है? छब्बीस हजार, पंद्रह हजार, अठारह सौ, तीन हजार नौ सौ, तो बारह हजार चार सौ पचास ऑलरेडी है। तो ये किसमें बढ़ जाएगा? By loss transfer to capital account, A's capital account, B's capital account और C's capital account. तो बारह हजार सात सौ पचास into three divide by six, छह हजार दो सौ पच्चीस। बारह हजार चार सौ पचास into two divide by six, चार हजार एक सौ पचास। बारह हजार चार सौ पचास divide by six, two zero seven five. चलो लॉस है तो डेबिट हो जाएगा सिक्स टू टू फाइव, चार हजार एक सौ पचास और दो हजार पिचहत्तर रुपए to revaluation account. Okay done है। अब लास्ट में बचता है the most important adjustment, partners capital should be in proportion of their PSR. तो पार्टनर कैपिटल कौन कौन है? ए और बी, और ए और बी के बीच में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है? Three is to one. After paying fifty percent to B and balance and maintaining twenty thousand in the bank. तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? बी को फिफ्टी परसेंट पे करना है, तो बाकी का फिफ्टी परसेंट कहां जाएगा? ऑब्वियसली हम बी का लोन अकाउंट मान लेंगे। ओ सॉरी, बी को पे नहीं करना है, उधर बी लिखा हुआ है, सी को पे करना है। आफ्टर पेइंग 50% टू सी, तो सी को कितना पैसा देना है सर? तीन लाख तीन हजार तीन सौ तैतीस प्लस दस हजार प्लस दस हजार, क्रेडिट साइड है three lakh twenty three thousand three three three, three lakh twenty three thousand three three three. उसमें से माइनस कर दो one lakh seventy six thousand, बीस हजार, दस हजार, टू जीरो सेवन फाइव, एक लाख पंद्रह हजार two fifty eight, one lakh fifteen thousand two fifty eight. ये बचा हुआ बैलेंस अमाउंट है, इसका fifty percent three lakh twenty three thousand three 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 minus one lakh seventy six thousand minus बीस हजार माइनस दस हजार माइनस टू जीरो सेवन फाइव। कुछ टोटलिंग एरर आ रहा है यार। ओके, एक लाख पंद्रह हजार टू फिफ्टी एट टोटल सी को देना है। हम बोल रहे हैं इसका फिफ्टी परसेंट हम तुरंत दे देंगे, that is five seven six two nine bank account के थ्रू तुरंत पे कर देंगे, और बाकी का क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला तो सी के लोन अकाउंट में डाल देंगे fifty seven six twenty nine. Done है यहां तक? सर ये फिफ्टी सेवन कैसा है वापस बता दो। देखो बेटा, टोटल ऑफ क्रेडिट है three twenty three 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 three, उसमें से डेबिट माइनस कर दो वन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, बीस हजार, दस हजार, two zero seven five, one lakh fifteen thousand two fifty eight आता है। इसका फिफ्टी परसेंट हम तुरंत पे करेंगे और बाकी का फिफ्टी परसेंट कुछ नहीं बोला है तो हम लोन मान लेंगे। तो फिफ्टी परसेंट कितना होता है? Five seven six two nine. तो पहली बात मेरे को ये समझ गया कि सी का लोन रहने वाला है फिफ्टी सेवन सिक्स ट्वेंटी नाइन। अब क्वेश्चन ने मेरे को एक और चीज बोला है कि सी को पे करने के बाद तीन क्राइटेरिया है।
तीन क्राइटेरिया है। सी को पैसा पे करना है 57,629। ये पैसा पे करने के बाद बैंक बैलेंस कितना रहना चाहिए? बैंक बैलेंस रहना चाहिए 20,000। इसका मतलब अगर मेरे बैंक अकाउंट में, अगर मेरे बैंक अकाउंट में सत्तर हजार सिक्स ट्वेंटी नाइन रुपीज है, अगर मेरे बैंक अकाउंट में, सॉरी सत्तर नहीं, seventy seven thousand, seventy seven thousand six twenty nine rupees है, तो ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। I repeat, पहली कंडीशन सी को पे करना है और पे करने के बाद एंड में कैपिटल अकाउंट आपके बैंक अकाउंट में कितना बैलेंस होना चाहिए? बीस हजार रुपए। तो ये दो कंडीशन है, पे करना है और इतना बैलेंस रहना चाहिए। सौ बात की एक बात, अगर आपको ये नहीं समझा तो सिंपल बात समझो, आपने सी को पे कर दिया, आपके बैंक अकाउंट में से पैसा माइनस हो गया। ईयर एंड पे आपके बैंक अकाउंट में कितना बैलेंस होना चाहिए? बीस हजार रुपए। तो मैं आपको बोल रहा हूं बीस हजार होना चाहिए सारी पेमेंट करने के बाद। कौन सी कौन सी पेमेंट करनी है? सी को देनी है, तो सी का जोड़ लो, तो टोटल कैश रिक्वायरमेंट है कितनी? सर टोटल रिक्वायरमेंट है seventy seven thousand six twenty nine. Current bank balance, अभी आपके बैंक अकाउंट में कितना बैलेंस है? बैलेंस शीट में देख लो कितना बैंक बैलेंस है, सत्तर हजार। सत्तर हजार ऑलरेडी बैंक बैलेंस है और आपने एक ओल्ड कंप्यूटर को स्क्रैप में बेचा, एक ओल्ड कंप्यूटर को आपने स्क्रैप में बेचा अठारह सौ रुपए में। तो टोटल मिला के बैंक अकाउंट में अब बैलेंस हो चुका है seventy one eight hundred. Seventy one eight hundred है, लग कितना रहा है? Seventy seven thousand six twenty nine. तो ये जो डिफरेंस है Seventy seven six twenty nine minus seventy one eight hundred, five thousand eight twenty nine. ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस कौन लाएगा? ए और बी लाएंगे, और ऐसे लाएंगे कि उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में उनका कैपिटल हो जाए। तो अब मैं आपको सिंपल बोल रहा हूं, पहले आप ये पता करो ए और बी का कैपिटल कितना है। ए का एडजस्टेड कैपिटल और बी का एडजस्टेड कैपिटल। एडजस्टेड कैपिटल कैसे निकालते हैं? Total of credit minus total of debit. चलिए टोटल ऑफ क्रेडिट कितना है? ए का बात करते हैं, पांच लाख प्लस दस हजार प्लस तीस हजार प्लस तीस हजार, पांच लाख सत्तर हजार क्रेडिट में है ए का, पांच लाख सत्तर हजार क्रेडिट में है। डेबिट में कितना है? साठ हजार प्लस तीस हजार plus six six two two five, ninety six thousand two twenty five. Total of credit minus total of debit, पांच लाख सत्तर हजार minus ninety six two two five, four lakh seventy three thousand seven seven five, four lakh seventy three thousand seven seven five. Total of credit B का कितना है? चार lakh plus six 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 seven plus बीस हजार प्लस बीस हजार, four lakh forty six thousand six six seven, four lakh forty six thousand six six seven less total of debit चालीस हजार प्लस बीस हजार plus four one five zero, sixty four thousand one forty one fifty, three lakh eighty two thousand five one seven. तो अब मेरे लाल मेरा टोटल कितना है? Three lakh eighty five eighty two thousand five one seven, four seventy three seven seven five. ये हो गया आपका eight lakh fifty six thousand two nine two. ये मेरा आज ए और बी का कैपिटल है। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि भैया बैंक अकाउंट के बैलेंस को मीट करने के लिए और पैसा लग रहा है फाइव एट टू नाइन का, plus bank balance needed.
इतना पैसा और चाहिए 5829। तो अब इतना रोकड़ा अगर ये ले आएंगे तो इनका कैपिटल का बैलेंस कितना हो जाएगा? 8,62,121। ये इनका नया कैपिटल का बैलेंस हो जाएगा। पुराना 856 है, ये दोनों मिलके 5829 लाएंगे तो टोटल इनका कैपिटल कितना हो जाएगा एडिशनल कैपिटल लाने के बाद? 8,62,121। और ये ही आपका क्या है? New capital. एक बार हमें न्यू कैपिटल मिल गया तो बात खत्म हो गई। New capital A B 8,62,121 into 3 divide by 4, round off करके लिख रहा हूं 6,46,591। तो ए का कितना कैपिटल होना चाहिए? 646,591। और बी का कितना होना चाहिए? 2,15,530, राउंड ऑफ करके लिख रहा है। डन, ओके। ये इनके न्यू कैपिटल है वर्सेस एग्जिस्टिंग कितने हैं? एग्जिस्टिंग कैपिटल कितना है? ए का है 4,73,775 और बी का है 3,82,517। तो भाई साहब इधर सब ध्यान दो और मुझे बताओ कि क्या चल रहा है, कौन पैसा लेके आएगा या कौन पैसा लेके जाएगा। Bring oblique take, bring oblique take. तो ए पैसा लेके आएगा 646,591 माइनस 473,775। ए पैसा लेके आएगा 1,72,816। बी पैसा लेके जाएगा 215,530 माइनस 382,517। कितना पैसा लेके जाएगा? 166,987। अगर आप इन दोनों का नेट निकालोगे नेट अगर निकालोगे 172,816 माइनस 166,987, नेट 5829 हो गया। 5829 लाया जा रहा है। तो अब देखो ये कैलकुलेशन के वजह से जितना पैसा चाहिए था उतना पैसा आ गया। 5829 ला लिया तो आपका बैंक बैलेंस सब 20,000 हो जाएगा सारे पेमेंट करने के बाद। उसके अलावा कैपिटल भी प्रपोर्शनेट हो गए, दोनों चीजें आपकी मीट हो गई। तो चलिए सर कंक्लूड करते हैं। ए पैसा लेके आएगा तो bank account debit, A credit. तो ए कितना पैसा लेके आएगा? 1,72,816। बी की बात करते हैं, बी पैसा लेके जाएगा, बी कितना पैसा लेके जाएगा? 166,987। ओके, पैसा लेके जाता है तो एंट्री क्या होती है? बैंक क्रेडिट, पार्टनर को डेबिट। अब सर हमने दोनों के बैलेंस कैरी डाउन भी निकाल लिए, to balance carry down. A का कितना है? 646,591। बी का कितना है? 215,530। चलो टोटल मारते हैं, 60,000 प्लस 30,000 plus 66225 plus 646,591, 742,816। यहां का टोटल ऑटोमेटिकली 742,816 आएगा। चेक कर ले, आ गया। 40,000 प्लस 20,000 plus 4150 plus 166,987 plus 215,530, 4,46,667, 4,46,667। वो टैली हो जाएगा ऑटोमेटिकली, आपका सॉर्ट हो चुका। अब सर हमारा कैश एट बैंक कितना है? आप चाहो तो कैलकुलेशन कर सकते हो। 70,000 ओपनिंग था, 1,800 कंप्यूटर बेच के आया, फिर ए पैसा लेके आया, बी पैसा लेके गया, सारा नेट फिगर आप निकाल लोगे तो आपका आंसर 20,000 ही आएगा।
आपका आंसर कितना आएगा? बीस हजार आएगा। चलो इसके अलावा जो पुरानी बैलेंस शीट में आइटम पड़े हुए हैं जिनमें कोई एडजस्टमेंट नहीं है लिख दो। लैंड लिख दिया, प्लांट लिख दिया, स्टॉक लिख दिया, फर्नीचर लिख दिया, सनी डेटर्स लिख दिया, इन्वेस्टमेंट लेके चला गया, पेटेंट, ओके। पूरा एसेट साइड तो आई बिलीव सॉर्टेड है। लाइबिलिटी साइड बिल पेएबल पैंतीस हजार, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड एक लाख, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड एक लाख और बिल पेएबल पैंतीस हजार। ओके, यहां पे आ जाएंगे आपके कैपिटल ए और बी के। नए वाले कैपिटल कितने हैं? Six forty six five ninety one और two one five five three zero. Six forty six five ninety one plus two one five five three zero, eight lakh sixty two thousand one twenty one plus fifty seven six twenty nine plus एक लाख प्लस साठ हजार plus fifty eight three hundred plus छह सौ प्लस पैंतीस हजार, ग्यारह lakh seventy three thousand six fifty, eleven lakh seventy three thousand six fifty minus तीन लाख पांच हजार minus two thirty nine five hundred minus seventy three nine hundred minus three seventy five two fifty minus अस्सी हजार माइनस अस्सी हजार माइनस बीस हजार। Done, tallied, balance sheet is tallied, simple sober. अब सर थोड़ा क्वेश्चन में ट्वीक करते हैं। अगर पार्टनर ने डिसाइड किया नया कैपिटल छह सोलह लाख है, क्वेश्चन में गिवन है, ये गिवन नहीं है कि आपको बीस हजार बैंक अकाउंट में मेंटेन करना है, ये लाइन गिवन नहीं है, सिर्फ इतना गिवन है पार्टनर्स के कैपिटल प्रोपोर्शनेट में रहेंगे, दैट इज सोलह लाख रुपए, सिर्फ इतनी लाइन गिवन है। तो सोलह लाख मेरा क्या बन जाएगा? न्यू कैपिटल बन जाएगा, और यही सोलह लाख को मैं ए और बी में बांट दूंगा थ्री इज टू वन में और कैलकुलेशन अपना प्रोसीड कर लूंगा। और इस क्वेश्चन में अगर ये लाइन लिखी हुई है तो मेरा अजम्पशन रहेगा, सिर्फ ये लाइन लिखी है, हाँ, कि सी को हमने पे नहीं किया और सी का जो भी बैलेंस है वो सी के लोन अकाउंट में चला जाएगा, क्योंकि यहां पे कहीं पे भी ये नहीं बोला कि सी को पे करना है। हमारे वाले क्वेश्चन में बोला गया था सी को फिफ्टी परसेंट पे करना है, बट यहां पे सिर्फ अगर ये लाइन मेंशन्ड है तो कहीं पे बोला क्या सी को पे करना है? नहीं। और ऊपर से क्वेश्चन ने खुद से नया कैपिटल दे दिया है तो उसको न्यू पीएसआर में डिवाइड के खत्म कर देना।
That is new PSR में बांट करना, कंपेयर करना with the existing capital, difference या तो पैसा लेके आएंगे या तो पैसा लेके जाएंगे। पार्टनर ने डिसाइड किया that the new capital of the firm will be same as old. तो new capital will be same as old. Old मतलब बैलेंस शीट वाला। तो बैलेंस शीट में कितना है सर? बैलेंस शीट में 12 लाख रुपए है। तो मेरा न्यू कैपिटल कितना रहेगा? सेम एज ओल्ड। तो ओल्ड मेरा 12 लाख था, तो न्यू भी कितना हो जाएगा? 12 लाख। इस 12 लाख को मैं न्यू पीएसआर में बांट के थ्री इज टू वन में डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा। ठीक है मुन्ना, सॉर्टेड है। और वापस से मेरा अजम्पशन सेम रहेगा, सिंस सी को पेमेंट करने के बारे में कुछ नहीं बोला, हेंस जो भी उसका बैलेंस है वो कहां चले जाएगा? सी के लोन अकाउंट में। ठीक है, डन। चलो अब सर सी के लोन अकाउंट में वो इंटरेस्ट वाले क्वेश्चन, बेटा वो मेरे हिसाब से मास्टर क्वेश्चन सीरीज के अंदर कवर नहीं होते हैं, और वो बहुत सिंपल सी चीज होती है, वो मैथमेटिक्स है, it has nothing to do with accounts, वो मैथ्स है। तो एक बार आपने वो क्वेश्चन जरूर देखने चाहिए। सर इसके अलावा आपके हिसाब से कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मेरे को जितना इंपॉर्टेंट लग रहा था रिटायरमेंट के अंदर मैंने सब एक साथ अकोमोडेट कर लिया है। आपने ये एक क्वेश्चन कर लिया तो आगे आप जितने क्वेश्चन अपने हिसाब से ट्राई करोगे, मेरे हिसाब से आपको हर क्वेश्चन जम जाना चाहिए। ठीक है राजा, चल that's all for the day guys, love you all, bye bye, take care. This is Theresh Arora signing off.